नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Nationalnewsaaptak पर। मैं हूं कुलदीप कुमार। दोस्तों, वक्त है pratapgarh जिले के दिन भर की बड़ी और प्रमुख खबरों का। खबरों पर नजर डालने से पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन है, अगर आप हमारी खबर को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, खबर को लाइक और शेयर करें। तो आइए नजर डालते हैं pratapgarh जिले के दिन भर की बड़ी और प्रमुख खबरों पर। pratapgarh जिले के दिन भर की बड़ी और प्रमुख खबरों की शुरुआत करते हैं सपा जिला अध्यक्ष Chavinath yadav के खिलाफ हुई बड़ी कार्रवाई की खबर से। जिला प्रशासन ने अवैध रूप से एकत्रित की गई सपा जिला अध्यक्ष Chavinath yadav की करोड़ों की संपत्ति को जब्त कर लिया है। प्रशासन की इस कार्रवाई से हड़कंप का माहौल है। बता दें कि मानिकपुर थाना इलाके के करेटी मऊदारा गांव निवासी Chavinath yadav samajwadi party के जिला अध्यक्ष हैं। उन पर कुंडा कोतवाली में वर्ष 2020 में गैंगस्टर एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया गया था। यह मामला जिला मजिस्ट्रेट के न्यायालय में चल रहा है। इसी को लेकर जिला मजिस्ट्रेट ने धारा दो बटा तीन चौदह वन के तहत सपा जिला अध्यक्ष Chavinath yadav द्वारा अवैध रूप से अर्जित की गई संपत्ति को जब्त करने का आदेश दिया था, जिसके तहत बुधवार को एसडीएम कुंडा सतीश चंद्र त्रिपाठी, सीओ कुंडा अजीत सिंह, कुंडा कोतवाल प्रदीप कुमार, मानिकपुर एसओ मनीष पांडे, पुलिस पीएससी और राजस्व टीम के साथ मानिकपुर थाना इलाके के दहंगरी जमालपुर स्थित सपा जिला अध्यक्ष के स्वर्गीय सुंदरलाल यादव महाविद्यालय पहुंचे, जहां पर प्रशासन ने विद्यालय के मुख्य गेट पर ताला लगाते हुए सील कर दिया। जिसके बाद प्रशासन उनके पैतृक गांव मऊदारा व दिलेरगंज पहुंची, जहां पर उनके द्वारा खरीदी गई जमीन व बाग को भी जब्त कर बोर्ड लगा दिया। जितनी भी संपत्ति को प्रशासन ने जब्त किया है उसमें खाली भूमि, बाग, मां शशि प्रभा यादव, दोनों वाहन, पत्नी प्रियंका यादव व विद्यालय जिलाध्यक्ष के नाम दर्ज है। एसडीएम ने बताया कि जब्त की गई संपत्ति की कीमत नौ करोड़ तिरासी लाख छियानवे हजार एक सौ चार रुपए है। तहसील प्रशासन की इस कार्रवाई से पूरे क्षेत्र में हड़कंप का माहौल रहा। आइए आपको सुनवाते हैं इस पूरे मामले में एसडीएम कुंडा का क्या कुछ कहना है। सर, ये आज जो सपा जिला अध्यक्ष की कुछ संपत्ति कुर्क की जा रही, क्या पूरा मामला है ये?
पूरा मामला यह है कि वाद संख्या दो आब्लिक दो हज़ार बाईस सरकार बनाम Chavinath yadav में श्रीमान जिला मजिस्ट्रेट pratapgarh के आदेश से यह कार्रवाई हो रही है। धारा चौदह एक उत्तर प्रदेश गिरोह बंद एवं समाज विरोधी क्रियाकलाप निवारण अधिनियम के तहत यह कार्रवाई हो रही है, जिसमें लगभग नौ करोड़ तिरासी लाख नौ करोड़ एक एग्जैक्टली हाँ नौ करोड़ तिरासी लाख छियानवे हज़ार एक सौ चार रुपये मूल्य की जो संपत्तियां हैं उनको अटैच किया गया है और कब्जे में लिया गया है। यह संपत्तियां ग्राम मऊदारा, ग्राम देहगली जमालपुर, दिलेरगंज, कुंडा और वह दो अचल चल संपत्तियां हैं, दो वाहन हैं, टाटा सफारी हैं, वह भी इसमें अटैच की गई हैं।
जी सर, एक ये विद्यालय सीज किया गया है तो उसमें पढ़ने वाले बच्चों के भविष्य के सर कैसे?
अभी उसके बारे में न्यायालय द्वारा जो भी आदेश निर्गत होगा उसके अधीन आगे की कार्यवाही निष्पादित की जाएगी। अभी प्रथम दृष्टया प्राइमा फेसाई माननीय न्यायालय का जो आदेश हुआ है उसके एग्जीक्यूशन के लिए आ, हम स्वयं SDM Kunda, CO Kunda, inspector Manikpur, inspector Kunda जो विवेचक हैं इस मामले में, साथ में राजस्व के राजस्व इंस्पेक्टर, राजस्व निरीक्षक, लेखपाल कंसर्न हैं और उन भूमियों को चिन्हित करके, उन भवनों को चिन्हित करके उन पर बोर्ड लगा दिया जा रहा है कि यह इस अधिनियम के तहत इस वाद संख्या में कार्यवाही निष्पादित की गई है। आप स्वयं ही देख सकते हैं कि बोर्ड पर स्पष्ट रूप से वाद संख्या और सारे गाटा संख्या का उल्लेख स्पष्ट रूप से किया गया है।
अगली खबर जठवारा थाना इलाके से है, जहां पर विद्युत शॉर्ट सर्किट से बैंक में आग लग गई, जिससे हजारों रुपए का सामान जलकर राख हो गया। फिलहाल कोई बड़ा नुकसान नहीं हुआ। जठवारा थाना इलाके के डेरवा बाजार स्थित बैंक ऑफ बड़ौदा की शाखा में बुधवार की भोर विद्युत शॉर्ट सर्किट से आग लग गई। आग की लपटें उठती देख पड़ोस में सो रहे रामू गुप्ता पुत्र शिवसागर गुप्ता की नींद खुल गई, जिसके बाद पास जाकर देखा तो बैंक के बयाले व खिड़की से धुआं निकल रहा था, जबकि बाहर केबिल जल रही थी। इस पर उसने शोर मचा दिया। शोर सुनकर आसपास के लोगों की भीड़ जमा हो गई, जिसके बाद सूचना मकान मालिक व पुलिस को दी गई। सूचना मिलते ही मकान मालिक भीम सिंह व चौकी इंचार्ज डेरवा वरुण कुमार सिंह मौके पर पहुंचे और मामले की जानकारी फायर ब्रिगेड व बाजार में रह रहे बैंक के दफ्तरी कमलेश कुमार को फोन करके बताया गया, जिसके बाद बैंक का ताला खुलवाया गया। मौके पर पहुंचे फायर ब्रिगेड कर्मियों ने जब बैंक चेक किया तो बैंक में हुई वायरिंग पर आग लगने से जलकर राख हो गई थी, जिसके साथ एक कुर्सी भी जल गई थी, बाकी सारा सामान बच गया। सूचना मिलते ही रायबरेली में मौजूद शाखा प्रबंधक आशीष कुमार सिंह भी मौके पर पहुंच गए, जिन्होंने आग की जानकारी से अपने उच्चाधिकारियों को भी अवगत कराया। अगली खबर बाघराय थाना इलाके से है, जहां पर घर के बाहर सो रहे युवक पर हमले के नियत से पहुंचे दो लोगों को ग्रामीणों ने पकड़ लिया, जिसके बाद पिटाई कर पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस पकड़े गए युवकों से पूछताछ में जुटी हुई है। बाघराय थाना इलाके के पूरे खांडे गांव निवासी रावेंद्र तिवारी पुत्र अंजनी तिवारी का आरोप है कि मंगलवार की रात अपने घर के सामने चारपाई पर लेटे हुए थे, तभी देर रात करीब ग्यारह बजे एक सफारी एवं सात बाइक पर सवार लोग उनके घर पहुंचे और गाली गलौज करने लगे। इस पर रावेंद्र ने शोर मचा दिया। शोर सुनकर जब आसपास के लोग दौड़े तो गाड़ियों से आए युवक भागने लगे। इस दौरान ग्रामीणों ने दो युवकों को बाइक समेत पकड़ लिया, जिनकी पिटाई करते हुए सूचना पुलिस को दी। सूचना पर पहुंची पुलिस दोनों को थाने ले गई, जहां पर उनसे पूछताछ होती रही। वहीं रावेंद्र तिवारी का आरोप है कि गांव के एक युवक के बुलाने पर वह लोग उसे मारने के लिए आए थे, जबकि ग्रामीणों की माने तो रावेंद्र तिवारी व सतीश चंद्र शुक्ला का लंबे अरसे से जमीन को लेकर विवाद एवं पुरानी रंजिश चल रही है। इसी बात को लेकर मंगलवार की देर रात दोनों पक्षों में विवाद हुआ था। यसो अवन कुमार दीक्षित का कहना है कि तहरीर मिली है, मुकदमा दर्ज कर कार्रवाई की जाएगी।
अगली खबर महेशगंज थाना इलाके से है, जहां पर पुलिस ने दो युवकों को हार्डवेयर की दुकान में हुई चोरी के मामले में गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। महेशगंज थाना इलाके के राजापुर बाजार स्थित हार्डवेयर की दुकान में बीते 25 जून को चोरी हो गई थी। चोरी की घटना दुकान में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई थी। दुकानदार ने मामले की तहरीर पुलिस को दी थी, जिसके बाद पुलिस मुकदमा दर्ज कर आरोपी की तलाश में जुट गई थी। बुधवार को महेशगंज के दरोगा अनुपम त्रिपाठी ने मुखबिर की सूचना पर हार्डवेयर की दुकान में चोरी करने वाले परमा की बाग राजापुर बिंधन निवासी संजय यादव पुत्र निर्मल यादव को धर दबोचा। उसकी निशानदेही पर एक और अभियुक्त प्रदीप कुमार पुत्र सुरेश शर्मा निवासी टिकैतीनपुर थाना महेशगंज को चोरी के माल के साथ पकड़ लिया, जिसके बाद दोनों को जेल भेज दिया गया। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, कल फिर मिलेंगे pratapgarh जिले के दिन भर की बड़ी और प्रमुख खबरों के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।